Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको 7-8 ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी Frock बनाना सिखा रहे हैं। इसके लिए हमने 1.60 सेंटीमीटर फैब्रिक लिया है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने दो पीस ले लिए हैं, जिसकी लेंथ 31 इंच है और चौड़ाई में ये 26 इंच है। इसका साइड का फैब्रिक हमने निकाल दिया है। अब एक साइड से यहाँ पर हमें इस पर 6.5 इंच का निशान लगा लेना है। यहाँ पर दूसरी साइड से भी हमें इस पर 6.5 इंच का निशान लगा देना है। अब इन दोनों निशानों को हम ऐसे करते हुए यहाँ पर मिला देते हैं। एक दूसरे से हमने इन निशानों को यहाँ पर मिला दिया है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए, यहाँ से बीच से हमने इसको काट लिया है। अब हम इसके दो पीस को उठा लेते हैं और इस तरीके से करते हुए इसके ऊपर रख लेते हैं। यहाँ पर पीस हमने इसके ऊपर रख लिए हैं। 4 लेयर हमारी हो गई हैं। अब जो हमारी सीधी साइड है उस पर 2.5 इंच का हम निशान लगा लेते हैं और इसको इस तरीके से बीच से मिला लेते हैं। बीच से हमें बिल्कुल कम रखना है और साइड से हमने 2.5 इंच लिया है। आर्म होल की लेंथ हमें 6 इंच रखनी है। चेस्ट यहाँ पर हमने इसकी 8.5 इंच रखी है। अब हम इसमें आर्म होल में गोलाई कर लेते हैं। ये हमने यहाँ पर गोलाई कर दी है। वेस्ट लाइन हमें इसकी 6 इंच रखनी है। ऐसे करते हुए हम इस पर थोड़ा सा तिरछा करते हुए निशान लगा लेते हैं। वेस्ट हमने इसकी 8 इंच रखी है। अब इस निशान को ऊपर के निशान से नीचे तक हम इसको तिरछा करते हुए ऐसे मिला लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, सभी निशान हमने लगा दिए हैं। बीच में हम हल्की सी गोलाई कर देते हैं। अब हम इसको कटिंग कर देते हैं। आर्म होल में से भी हमें ऐसे ही इसको कटिंग कर देना है। साइड से आप ऊपर की साइड से देख सकते हैं, एक साइड से कम है, ये एक साइड से ज़्यादा था। अब नीचे का 2.5 इंच पर हम बीच के साइड से निशान लगा लेते हैं और इसको कटिंग कर देते हैं, जिससे ये Frock बीच से हमारी लटकती नहीं है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पीस हमारे कट कर कुछ इस तरीके से हो गए हैं। ये स्लीव्स के लिए हमने पीस लिए हैं। फ्रेंड्स, हमने इस पीस को काट लिया है। आपको बिल्कुल बराबर 14 इंच का पीस ले लेना है और इसको ऐसे करते हुए डबल कर लेना है और बीच से इसको कट कर देना है। अब हम इसको एक बार और डबल कर देते हैं यहाँ से और इस जगह से 2.5 इंच का हम इस पर निशान लगा लेते हैं। ऊपर की साइड से भी हमें इस पर 2.5 इंच का निशान लगा लेना है और इसमें गोलाई करते हुए निशान को नीचे तक मिला देना है। ऊपर से और नीचे से हम इस निशान पर ही इसको कटिंग कर लेते हैं। आगे की साइड से हमें इसको फोल्ड करना है और इसमें इलास्टिक डालनी है। ये हमने रेब की पाइपिंग ले ली है 1 इंच की।
अब सबसे पहले फ्रेंड्स, यहाँ Frock के हमने दोनों पीस ले लिए हैं और इसके बीच सेंटर से हम इस पर निशान लगा ले, सिलाई लगा लेते हैं। हमें फैब्रिक को खींचना नहीं है, दोनों को बिल्कुल बराबर रखते हुए ढीला ढीला छोड़ते हुए सिलाई लगानी है। ये हमने बीच से इसमें सिलाई लगा दी है। अब इसका सभी फैब्रिक जिस साइड में हमने सिलाई लगानी है उसके नीचे की साइड को इसको दाब देना है, जिससे हमारा फैब्रिक दो सिलाई से इसके नीचे की साइड को दब जाएगा। एक सिलाई हमने यहाँ पर लगा ली है, एक सिलाई हम इसके बराबर में और यहाँ पर लगा लेते हैं, जिससे ये बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाता है और इसकी डिज़ाइनिंग भी काफ़ी प्यारी हो जाती है। ये देखिए, यहाँ पर हमने इस पर सिलाई लगा दी है। अब हम इसको डबल कर लेते हैं और अपना दूसरा पीस भी ले लेते हैं। दोनों पीस यहाँ पर हमने इस पर मिलाकर रख लिए हैं। नेक की चौड़ाई हमें इसकी 2.5 इंच लेनी है और लेंथ में हमें इसको 3.5 इंच लेना है। अब हम इसमें गोलाई कर देते हैं और इसको काट लेते हैं। फ्रेंड्स, ये नेक हम बैक और फ्रंट साइड से बिल्कुल बराबर बना रहे हैं। समर के मौसम में थोड़े से डीप नेक बेबी के बहुत ज़्यादा प्यारे लगते हैं। अब हम इसमें फ्रंट आर्म होल में हल्की सी गहराई कर देते हैं, जिससे इसकी आर्म होल की शेप बेबी के पहनकर बहुत ज़्यादा प्यारी आती है। ये देखिए, यहाँ पर हमने आर्म होल की इसकी कटिंग कर ली है। आप देख सकते हैं इसकी कितनी प्यारी सी शेप यहाँ पर आ गई है। दूसरा पीस भी हम यहाँ पर ले लेते हैं और शोल्डर पर सिलाई लगा लेते हैं। फ्रंट शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे हम स्लीव्स या पाइपिंग नेक में लगाते हैं तो ये साइड से खुलते नहीं हैं और हमें परेशानी नहीं होती है। एक सिलाई यहाँ पर हम और लगा लेते हैं। ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली है। अब ये हमारा नेक है। नेक में हम अपनी अंदर की साइड को फोल्ड करने वाली पट्टी लगा रहे हैं, तो इसको हमें ढीला ढीला छोड़ते हुए लगानी है, किसी भी जगह से इसको हमें खींचना नहीं है। और फ्रंट नेक में जब हम पाइपिंग लगाते हैं तो हमें अंदर की साइड की सिलाई इसकी बराबर लेनी चाहिए, जिससे हमारी पाइपिंग की शेप बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। ढीला ढीला छोड़कर हमें ये पट्टी को लगा लेना है। अब यहाँ से हम इसको जोड़ लेते हैं। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये साइड की पट्टी हमने इसमें सिलाई लगा ली है। अब हम इसके अंदर की साइड को हल्के हल्के से कट लगा लेते हैं। कट लगाते समय ध्यान रखें कि आपकी सिलाई कटे नहीं। अब हम इसको फोल्ड कर लेते हैं और सभी फैब्रिक इसके नीचे की साइड को हम कर लेते हैं और किनारे पर इस पर सिलाई लगा लेते हैं।
इस तरीके से आप नेक में पट्टी लगाएंगी तो आपकी पट्टी बहुत फिनिशिंग के साथ लगकर तैयार हो जाएगी। ये देखिए पट्टी यहाँ पर हमने लगा दी है। अब आप इसको हाथ की तुरपाई की सुई की मदद से भी तुरपाई कर सकती हैं और मशीन से भी इस पर सिलाई लगा सकती हैं। अब हम इस पर एक फ़ाइनल सिलाई लगा रहे हैं जिससे ये हमारी पट्टी तैयार हो जाती है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर नेक हमारा कितना प्यारा सा ये बनकर तैयार हो गया है। ये हमारी स्लीव्स हैं, आगे की साइड से हमें इसको बारीक सी किनारी फोल्ड कर देनी है। ये आगे की साइड से हमारा रेब का फैब्रिक है, तो इसको धीरे धीरे से हमें इसमें सिलाई लगानी है। ये देखिए यहाँ पर स्लीव्स को हमने फोल्ड कर दिया है। अब ये हमने टेन इंच की दोनों स्लीव्स के लिए इलास्टिक ली है। यहाँ पर हम इसको रख लेते हैं। वन इंच के करीब हमें इसमें दूरी छोड़नी है और इसको इलास्टिक को खींचते हुए हमें लगा लेना है। अब ऊपर की साइड हमें इसमें चुन्नटें डालनी है, जो हम Frock में स्लीव्स लगाते हुए चुन्नटों को डालते हैं, जिससे हमारी स्लीव्स कम या ज़्यादा नहीं होती है, प्लेट्स हमारी बिल्कुल बराबर आती हैं। ये देखिए बीच से हमने इसमें जितनी भी प्लेट्स आ रही हैं साइड से दूसरी स्लीव्स माप कर इतनी ही प्लेट्स इसमें हम डाल देते हैं। फ्रेंड्स, इसी तरह के काफ़ी प्यारे प्यारे से डिज़ाइन की वीडियो हमने अपने चैनल पर अपलोड की हुई है। आप चैनल पर से बेबी के हर साइज़ की वीडियो देख सकते हैं, जिसने हमने Dress design और Frock design की वीडियो अपलोड की हुई है और कटिंग और stitching भी वीडियो में हमने बताई हुई है। दोनों स्लीव्स हमने यहाँ पर लगा कर तैयार कर ली है। अब हम इसमें साइड की फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, फिटिंग की सिलाई आप अपनी बेबी का मेजरमेंट लेकर उसके हिसाब से थोड़ी सी कम या ज़्यादा भी लगा सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर फिटिंग की सिलाई हमने लगाकर इसको तैयार कर लिया है। दूसरी साइड में भी हमें फिटिंग की सिलाई इसमें ऐसे ही लगाकर इसको तैयार कर लेना है। दोनों साइड में हमने फिटिंग की सिलाई लगा दी है। अब हम इसका नीचे का घेरा फोल्ड कर लेते हैं। नीचे का घेरा हमें इसको दो सिलाई से फोल्ड करना है। एक सिलाई से हम घेरे को फोल्ड कर रहे हैं और एक सिलाई इस पर हमें किनारे पर लगा देनी है, जिससे इसमें घेरे की शेप बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी और डिज़ाइनिंग भी इसकी प्यारी हो जाएगी। अब हम किनारे पर इस पर सिलाई लगा रहे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर कितनी प्यारी सी हमारी ये पफ स्लीव्स की Frock बनकर तैयार हो गई है और बहुत कम टाइम में और बहुत प्यारी सी आप ये Frock घर पर ही बना सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।